उधर झारखंड में भी चुनावी सरगर्मी तेज हो गई है। तेरह जून तेरह से चुनाव की शुरुआत होने वाली है और प्रत्याशियों ने अपने अपने लोकसभा क्षेत्रों में पूरी ताकत झोंक दी है। मई के पहले सप्ताह में एनडीए और इंडी गठबंधन के स्टार प्रचारकों का जमावड़ा लगेगा। कार्यक्रम तय किए जा रहे हैं। एनडीए की ओर से पीएम नरेंद्र मोदी, अमित शाह के साथ साथ अन्य नेताओं के कार्यक्रम के लिए समय मांगा गया है। सूत्रों की माने तो पीएम मोदी चाईबासा और अमित शाह की खूंटी में सभा आयोजित करने की तैयारी चल रही है। वहीं इंडी गठबंधन में कांग्रेस नेता राहुल गांधी की खूंटी और गुमला में सभा हो सकती है। इसे लेकर प्रदेश कांग्रेस नेताओं ने स्थल का निरीक्षण किया और झारखंड में चौथे चरण में सिंहभूम, खूंटी, लोहरदगा और पलामू लोकसभा में तेरह मई को वोट डाले जाएँगे। बड़े नेताओं के दौरे को लेकर अब आरोप प्रत्यारोप भी शुरू हो गया है।
नरेंद्र मोदी जी भारतीय जनता पार्टी के सबसे बड़े नेता हैं और देश ही नहीं दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता है, तो उनके आगमन से निश्चित रूप से कार्यकर्ताओं में उत्साह और ऊर्जा का संचार होगा। और आप देखे होंगे कि जहां जहां प्रधानमंत्री जी जाते हैं वहां वहां कार्यकर्ता ही नहीं, वहां की जनता भी काफी उत्साहित रहती है उनके आवाभगत के लिए, उसके उनके मेहमानबाजी के लिए। तो झारखंड की जनता भी वो बेसब्री से इंतजार कर रही है कि, कि, कि जिस तरह से प्रधानमंत्री आएंगे और उनका हम मेजबानी करेंगे, ताकि उनका भव्य स्वागत के साथ में प्रधानमंत्री जी को राज्य की जनता, झारखंड की जनता चौदह का चौदह सीट उनको सौंपने का काम करेगी।
मोदी जी भी आएंगे, राहुल जी भी आएंगे, मगर उसका प्रभाव कितना पड़ेगा इसका आकलन मुझे लगता है आप लोगों से बेहतर कोई नहीं कर सकता। दो चरण के चुनाव के बाद इन लोगों की बोली में परिवर्तन हो गई, इन लोगों के तेवर बदल गए, इन लोगों का विषय बदल गया। ये अब धार्मिक उन्माद पर आ गए फैलाने पर। अब इनके विषय वस्तु में, इनके जो भाषण है उसमें बस फिर आ गया हिंदू मुसलमान, भारत पाकिस्तान, शमशान कब्रिस्तान।
देखिए, प्रधानमंत्री जी आ जाएं, अमित जी आ जाएं, कोई फर्क नहीं पड़ने जा रहा है। जनता समझ चुकी है उनकी बातों को, किस तरह से वो बरगलाते हैं, कितनी, किस तरह से अपनी जिम्मेदारियों से मुंह मोड़ते हैं, जिस तरह से बेरोजगारी चरम पर है, न्यायिक सुरक्षा चरम पर चुके हैं, परिवर्तन निश्चित है और कुछ भी कर लें प्रधानमंत्री जी, इस बार उनको बदलना ही है।